नमस्कारम, मैं संजय पाल श्योरान आपका स्वागत करता हूं। इस श्रृंखला में हम सेकंड ग्रेड आरपीएससी जीके पेपर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको हम टॉपिक वाइज कर रहे हैं। इससे पहले पांच वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर उन पांच वीडियो को ज़रूर देखें। छठा वीडियो शुरू करते हैं। इसमें हम बात करेंगे महाद्वीप, महासागर, विश्व पवन प्रणाली, पर्यावरण समस्याएं, जनसंख्या, भारत और यूएनओ, भारत की अवस्थिति और इसके लाभ, मानसून प्रणाली, विदेश नीति, अपवाह तंत्र, कृषि व उद्योग का बदलता पैटर्न और राष्ट्रीय आय वगैरह, गरीबी और गरीबी उन्मूलन योजनाएं। वीडियो को अंत तक पूरा देखें जिससे कि आपकी एक समझ बने कि अब तक RPSC 2nd ग्रेड में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका ट्रेंड क्या है। शुरू करते हैं। महाद्वीप और महासागर। सोनकाकू जो है वो दियाओ चीन जापान के मध्य सामरिक तनाव से संबंधित है। ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च पर्वत शिखर कोसिउस्को है। नदी और उसकी सहायक नदी पूछी है, मिसिसिपी की है ओहियो, अमेजन की है मडेरा और मरे की है डार्लिंग। डियोगार्शियो द्वीप हिंद महासागर में स्थित है। यूरोप की पर्वत श्रृंखला है आल्प्स, पिरेनीज और कार्पेथियन। क्षेत्रफल के आधार पर आपको महाद्वीपों को आरोही क्रम अर्थात बढ़ते क्रम में जचाना है। यूरोप, अंटार्कटिका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका। महाद्वीपों का महाद्वीप एशिया डोल्ड्रम बेल्ट स्थित है भूमध्य रेखा के समीप। विश्व का सबसे लवणीय सागर मृत सागर। माल्टा जो है वो अटलांटिक सागर में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर प्रशांत महासागर। समुद्री जल में लवणता की मात्रा होती है पैंतीस प्रतिशत। मलक्का जल डमरू मध्य मलेशिया और सुमात्रा को अलग करता है। जीरो डिग्री देशांतर अटलांटिक महासागर से गुजरती है। दक्षिण चीन सागर उत्तरी प्रशांत महासागर का सीमांत सागर है। महासागर की ज्वारीय तरंगें महासागरीय धाराओं को रूपांतरित नहीं करती हैं। महासागर तली की स्थलाकृति, पवनों में मौसमी बदलाव, तटीय रेखा की दिशा एवं आकृति आदि महासागरीय धाराओं को रूपांतरित करती हैं।
अब हम जिस टॉपिक से सवाल पूछे गए आरपीएससी की परीक्षाओं में वो है विश्व पवन प्रणाली। सिरकोको सहारा मरुस्थल से होकर भूमध्य सागरीय क्षेत्र को प्रभावित होने वाली गर्म धूल भरी पवन है। पछुआ हवाओं की अधिकतम गति दक्षिणी गोलार्ध में महासागरों पर होती है। दक्षिण पश्चिम से चलने वाली स्थायी पवनें उत्तरी गोलार्ध में पछुआ पवनें हैं और उत्तर पश्चिम से चलने वाली स्थायी पवनें दक्षिणी गोलार्ध में पछुआ पवनें हैं। यशगुरु एप्लीकेशन पर आपको सेकंड ग्रेड की जीके पेपर से संबंधित टेस्ट सीरीज भी हम उपलब्ध करवा रहे हैं, आप ज़रूर उस पर गौर करें। पर्यावरणीय समस्याएँ एवं वैश्विक रणनीति, ये अगला टॉपिक है। पेरिस समझौते के अनुसार इस शताब्दी में विश्व तापमान वृद्धि को नियंत्रित रखने का लक्ष्य रखा गया है। पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेंटीग्रेड से पर्याप्त नीचे। 22 मई अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। सुपोषण जलीय पारितंत्र से संबंधित है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को। ओजोन परत के नष्ट होने का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी। 2013 के विश्व पर्यावरण दिवस का नारा यहाँ मैंने नहीं उल्लेख किया है। 2021 और 2022 के विश्व पर्यावरण दिवस का स्लोगन क्या था, ये महत्वपूर्ण हो जाता है। स्थानीय स्तर पर आकस्मिक एवं चरम पर्यावरणीय बदलाव के कारण का उदाहरण है हरिकेन अर्थात प्रभंजन। भारत का पहला राष्ट्रीय park Corbett national park. Global warming के लिए CO2 carbon dioxide gas उत्तरदायी है। जैव विविधता का संबंध है प्रकृति से मिलने वाले सभी प्रकार के प्राणियों और पेड़ पौधों से है। क्योटो प्रोटोकॉल को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने अनुमोदित नहीं किया है। ज्वालामुखी प्राकृतिक आपदा भारत में नहीं होती। यूएन का पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ सत्तानवे में न्यूयॉर्क में हुआ। पर्यावरण संरक्षण हेतु यूएनओ की सर्वप्रमुख एजेंसी है United National Environment Programme UNEP। राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। World wild life fund ने जनवरी 2010 की रिपोर्ट में 10 प्रजातियों को विलुप्ति के कगार पर बताया है, जिसमें पहले स्थान पर है बाघ। तो ये वो क्वेश्चन थे जो आरपीएससी की सेकंड ग्रेड परीक्षाओं में पूछे गए हैं। अगले टॉपिक पे चलते हैं, जो है राजस्थान की प्रवृत्ति एवं वितरण, सॉरी जनसंख्या की प्रवृत्ति एवं वितरण। सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है। राज्य के दृष्टिकोण से बात करें तो भारत में सबसे अधिक लिंगानुपात केरल राज्य में है। विश्व में बेहद कम जनसंख्या घनत्व है मंगोलिया में। भारत एवं यूएनओ की मुख्य प्रवृत्तियाँ अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, विशेषकर परमाणु अप्रसार के संदर्भ में, यह आपका टॉपिक है भारत और विश्व के सामान्य ज्ञान से। अब तक इस टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चन फरवरी 2018 तक हुई परीक्षाओं में पूछे गए हैं, देखते हैं। नाभिकीय आपूर्तिकर्ता समूह के चेयरमैन 2017-18 में मैंने उल्लेख नहीं किया है, आपको लेटेस्ट पढ़ना है। एनएसजी नाभिकीय आपूर्तिकर्ता समूह, यह भारत के प्रथम नाभिकीय परीक्षण 1974 की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप स्थापित किया गया था। यह समूह नाभिकीय प्रसार की रोकथाम के लिए उस सामग्री, साजो सामान व तकनीक के निर्यात पर नियंत्रण करता है जिसका नाभिकीय हथियार के निर्माण में उपयोग हो सकता है। मानव अधिकारों हेतु प्रतिबद्ध विश्वव्यापी संगठन है एमनेस्टी इंटरनेशनल। यूएन में हिंदी में सर्वप्रथम भाषण दिया था अटल बिहारी वाजपेयी ने। यूएनओ की महासभा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों को चुनती है। मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला जो पॉइंट है आपके पाठ्यक्रम का वो है भारत की विदेश नीति की मुख्य विशेषताएँ और इसके निर्माण में नेहरू का योगदान। बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक है। कौन-कौन से क्वेश्चन अब तक पूछे गए हैं देखते हैं। 21वीं सदी की विदेश नीति, विकास संबंधी प्राथमिकता, विकासशील देशों के साथ परस्पर लाभकारी भागीदारी और प्रमुख शक्तियों के साथ सौहार्दपूर्ण एवं संतुलित संबंध पर आधारित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले प्रधानमंत्री के रूप में मंगोलिया और इजराइल की यात्रा की। इससे पहले कोई भी भारतीय प्रधानमंत्री ने इन दो देशों की यात्रा नहीं की थी प्रधानमंत्री के रूप में। प्रधानमंत्री मोदी की विदेश नीति के तहत मौसम परियोजना, इसका उद्देश्य सांस्कृतिक मूल्यों और चिंताओं की बढ़ती हुई समझ के लिए हिंद महासागर दुनिया के देशों के बीच संचार पुनः जोड़ना और पुनः स्थापित करना है। विश्व राजनीति में शीत युद्ध के समापन का मुख्य कारक था सोवियत संघ का विघटन। भारत ने पंचशील सिद्धांतों की घोषणा की। भारत चीन संधि उन्नीस सौ चौवन। पंचशील के सिद्धांतों को भारत ने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में सौम्य व्यवहार हेतु बढ़ावा दिया। सातवां निर्गुट सम्मेलन या गुट निरपेक्ष सम्मेलन जब नई दिल्ली में हुआ, उस समय भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। असंलग्नता अर्थात गुट निरपेक्ष विदेश नीति का अवलंबन करना भारतीय विदेश नीति में जवाहरलाल नेहरू का महत्वपूर्ण योगदान था। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के मध्य स्थित है। भारत की विदेश नीति में असली गुट निरपेक्षता का सूत्रीकरण अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा किया गया। भारत की विदेश नीति में पड़ोसी पहले की नीति नरेंद्र मोदी ने प्रारंभ की। सार्क का नवीनतम सदस्य अफगानिस्तान है और तीस्ता नदी विवाद भारत बांग्लादेश के मध्य। ये वो सवाल हैं जो 2010 से लेकर फरवरी 2018 तक आरपीएससी की सेकंड ग्रेड की परीक्षाओं में पूछे गए हैं। अब आते हैं एक अलग टॉपिक पर जो है भारत की अवस्थिति एवं इसके लाभ। चुंबी घाटी, ये भारत, भूटान, तिब्बत के प्रतिच्छेदित स्थल पर स्थित है। एन एच थर्टी वन पुराने वाला सिलीगुड़ी गलियारे से होकर गुजरता है। मेघालय का नाम एस पी चटर्जी ने सुझाया था। भूस्खलन की घटना सामान्य है जम्मू और कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में। बांग्लादेश के भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा साझा करता है। भारत का उत्तर दक्षिणी विस्तार 3214 किलोमीटर है और भारत का अक्षांश एवं देशांतरीय विस्तार ये है। प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी है अनाईमुड़ी। भारत के नौ राज्य समुद्री तट रेखा से लगे हैं। सिंधु नदी का उद्गम मानसरोवर। नंदा देवी कुमायूं हिमालय में स्थित है। नाथुला दर्रा सिक्किम में है। भारत का सबसे विशाल हिमानी सियाचिन है। आप सोच रहे होंगे कि व्याख्या वगैरह नहीं हो रही, यहाँ हम केवल सवालों की चर्चा कर रहे हैं जिससे आपकी एक समझ बने किस प्रकार के सवाल अब तक पूछे गए हैं। मानसून प्रणाली, पी कोटेश्वरन ने मानसून की उत्पत्ति का आधुनिक सिद्धांत दिया।
उत्तर पूर्वी शीत मानसूनी पवनें कोरोमंडल तट के सहारे वर्षा करती हैं। केरल तट पर दक्षिणी पश्चिमी मानसून सबसे पहले पहुँचता है। राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण दिल्ली में स्थित है। मानसून वर्षा की विशेषता दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होने वाली वर्षा की प्रकृति मौसमी है। तटीय क्षेत्र महाद्वीपीय क्षेत्रों से अधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। जब पूर्वी जेट धारा दक्षिण की ओर सिंधु गंगा के मैदान की ओर स्थानांतरित होती है तो मानसून में रुकावट हो जाती है। मानसून शब्द अरबी भाषा के शब्द से बना है। मानसून पवनें ग्रीष्म ऋतु में समुद्र से स्थल की ओर बहती हैं। अगला टॉपिक, अपवाह तंत्र की विशेषताएँ। कोसी एवं काली सिंध नदियाँ ये गंगा नदी प्रवाह तंत्र से जुड़ी हैं। गंगा की सहायक नदी गोमती, घाघरा, सोन। गोदावरी सबसे वृहद अपवाह क्षेत्र वाली प्रायद्वीपीय नदी है। हिमालय पर्वत की नदियाँ हैं जो वर्ष भर बहती हैं। दक्षिण भारत की महत्वपूर्ण नदी है गोदावरी। राजस्थान की कुछ नदियाँ समुद्र में नहीं मिलती हैं। चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पर है। अब तक यदि आपने यश गुरु एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल नहीं किया है तो आप ज़रूर इसे डाउनलोड करें। अगला टॉपिक जो हम ले रहे हैं वो आपके पाठ्यक्रम का है, कृषि एवं उद्योग का बदलता हुआ पैटर्न। एक बात मैं यहाँ ध्यान दिलाऊँगा कि हम जो टेस्ट पेपर हैं उसमें 30 टेस्ट पेपर राजस्थान जीके के पेपर से ले रहे हैं और टॉपिक वाइज हम टेस्टों का आयोजन करेंगे। संपूर्ण पाठ्यक्रम को हमने लगभग 80 भागों में विभाजित किया है, उस आधार पर 30 टेस्ट होंगे। हरित क्रांति का नकारात्मक प्रभाव, लवणीकरण, भौम जल स्तर का घटना एवं कीटनाशकों एवं रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग में वृद्धि। चावल के उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान दूसरा, गुजरात प्रथम है। मूंगफली, नमक और दुग्ध उत्पादनों में। भारत में सर्वोत्तम चाय दार्जिलिंग में पैदा होती है। जल का सर्वाधिक उपयोग कृषि में होता है। भारत में प्रमुख काजू उत्पादक राज्य केरल है। झूमिंग कृषि प्रणाली मुख्यतः अपनाई जाती है मणिपुर, मेघालय में। भारत का गोल्डन फाइबर जूट कहलाता है। आयात घरेलू क्षेत्र द्वारा विदेशों से निर्मित वस्तुओं एवं सेवाओं का क्रय।
राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना छठी पंचवर्षीय योजना में 1982 में हुई। भारत में सीमेंट कारखानों की सर्वाधिक संख्या राजस्थान में है। भारत का मैनचेस्टर, मुंबई। भारत में पहला भारी विद्युत अभियांत्रिकी कारखाना भोपाल में। डेयरी उद्योग में भारत का स्थान पहला। ऑपरेशन फ्लड के सूत्रधार डॉक्टर वर्गीज कुरियन। अगला टॉपिक जो है राष्ट्रीय आय की अवधारणा एवं प्रवृत्तियाँ। साधन लागत पर राष्ट्रीय आय तथा बाजार मूल्यों पर राष्ट्रीय आय के बीच जो अंतर है वह अप्रत्यक्ष कर एवं अनुदान के कारण उत्पन्न होता है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में शामिल है मूल्यह्रास, विदेशों से प्राप्त विद्युत विशुद्ध साधन आय, वर्तमान में उत्पादित अंतिम वस्तुएं एवं सेवाओं के बाजार मूल्य। भारत की राष्ट्रीय आय केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा अनुमानित होती है। गरीबी एवं गरीबी उन्मूलन की योजनाएं गरीबी के आकलन से संबंधित है। V M Dandekar, D T Lakdawala, V S Minhas. 2009 की तेंदुलकर रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2004-5 में सैंतीस प्रतिशत लोग गरीबी रेखा से नीचे थे, अर्थात बीपीएल थे। रघुराम राजन की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान को सबसे कम विकसित राज्य माना है। राजस्थान में विश्व बैंक की आर्थिक सहायता से जिला गरीबी उन्मूलन योजना 2000 में शुरू की गई। किसी राज्य को बीमारू राज्य की श्रेणी में रखने का आधार है आर्थिक पिछड़ापन। अगला टॉपिक जो हम अगले वीडियो में करेंगे, तो ये थे कुछ टॉपिक्स जिनको हमने इसमें शामिल किया है। लास्ट वीडियो जो अपलोड होगा जिसमें हम 1919 1935 के एक्ट, राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी जी का योगदान, अंबेडकर और संविधान निर्माण, भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं, मूल अधिकार, कर्तव्य, डीपीएसपी, राष्ट्रपति कार्यालय, प्रधानमंत्री कार्यालय, संघीय व्यवस्था और राजनीतिक दलों आदि पर चर्चा करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करें। बहुत मेहनत करके व्यवस्थित करके आपके समक्ष लगभग 35 पेज में, 34 पेज पेज में आपको ये नोट्स उपलब्ध करवाए हैं। जिन विद्यार्थियों ने कोर्स ले रखा है उनको यह पीडीएफ उनके कोर्स में उपलब्ध करवा दी गई है। बाकी विद्यार्थियों को भी जल्द ही हम ये उपलब्ध करवा देंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के, उन्हें जाकर आप ज़रूर ज्वाइन करें। धन्यवाद।